नवश्कार, पेप्टिक टाइम अद दिपरदेश समाचार में आपका स्वागत है अब मास्टर सिर्फ स्कूलों में पढ़ाई लिखाई का काम करेंगे सरकार पहले ही इशारा कर चुकी है कि शिक्षकों से पढ़ाई के लावद दूसरे काम नहीं लिए जाएंगे और अब इसकी तैयारी भी है कि शिक्षक समय पर अपने स्कूल पहुँचें और समय से ही स्कूल से निकलें इसके लिए अब सिक्षकों को सार्थक एप पर अपनी उपस्तिती दर्ज करानी पड़ेगी क्या है ये सार्थक एप और कैसे इस पर उपस्तिती दर्ज होगी इसको लेकर चत्रपूर में एक बैठक आयोचित की गई जलव सिक्षा दिकारी संतो शर्मा ने शहर के सास के हार सिकेंडरी स्कूल कमान कर दो में एक बैठा कर शिक्षकों को नर्दिशित किया कि बेस समय पर स्कूल पहुँचे और बच्चों को गुर्वत्ता पूर्ण सिक्षा देने का काम करें उन्होंने बताया कि सरकार को सार्थक एप के जरिये उपस्तिती भेजना अनिबार किया गया है आज की मीटिंग इस बिसाय में रखी गई है कि हमारा सेक्षिक गुर्वत्ता का कारिकरम सफल हो इसके लिए बहुत जरूरी है कि टीचरों की उपस्तिती विद्याले में 100% होना अनिवारी है और बच्चों की उपस्तिती होना भी अनिवारी है तो टीचरों की उपस्टिती सुनिश्यत करने के लिए सार्थक एप से अटेंडेंस लगाने का पूरा प्रिस्ट्षन दिया जा रहा है इस प्रिस्ट्षन के बाद उनका अटेंडेंस लगना सुरू हो जाएगा तो वो अपना अपना डाउनलोड करने के सार्थक एप को और से अटेंडेंस लगाएंगे दूसरा सासन की जो मात्पूर्ण योजना हैं उनकी क्रियार्मेन की समिक्षा और उनके निदेश दे करके उनका काम पूरा किया जाएगा और इस बैटक के बाद किवले रहेगा कि हमारे सारे काम एक तरफ और सेक्षर गुर्वत्ता सुधार का काम ही किवल होगा और उस पे बाद तो समिक्षा और पूरी मॉनिटिंग होगी